ये कहानी है एकी परिवार के तीन मर्द की, जिनको उनकी घर की ही नौकरानी से प्यार हो जाता है, और उसे पाने के लिए एक दूसरे के सामने समझ्या पेदा गरता है। इस मुवी का नाम है मलीजिया, मुवी के शुरुवात में हमें एक अमीर आदमी इग्नाजियो के पत्मी मार्गारीटा का फ्यूनरल दिखाये जाता है, जहां उसके मौत के बाद अभी इग्नाजियो के उपर उनकी तीन बेटों को सबालने के जिम्मेदर्य आ जाती है। इस मौत को लेकर कोई गम नहीं है, बेवस महवानों के सामने दुखी होने का नाटक करते हैं, मार्गारेटा का फ्रिमरल कतम होने के बाद जब पूरा परिबार घर वापस आता है, वे देखते हैं कि घर में एक खुबसूरत लड़की मौजूद है, जो महवानों के जाने क बाद घर की साफ सफाई कर दी है, इतना ही नहीं, वो उनके लिए डिनर भी त्यार करके रखी है, बट वे ये नहीं जानते कि वो लड़की कौन है, तब ही वो लड़की बताती है कि उसका नाम अंजेला है, और मार्गारेटा के मौत से पहले उसने उसे घर में काम करने के लिए हायर किया था, और उसे आज ही अपना काम शुरू करना था, मगर अनफोर्चुनेटली आज ही मार्गारेटा की मौत हो गई, जब इगनाजी और उनके बेटे एंजला का काम देखते हैं, और कैसे छोटा बेटा एंजीनों उसे तुरंद घुल मिल गया है, तो वे इगनाजी और उसके काम से इतना खुश होता है, कि वो मार्गारेटा के कबर पे जाके उसको थाइंक्यू कहता है, कि उसने घर में एक संत भेजा है, दोस्तो इगनाजी और उसकी पत्नी के मौत के बाद एक बिध्वा महिला जिसका नाम कोरालो है, उनके परिवाद के साथ करीवी बढ़ाने की कोशिश करती है, ताकि वो उसे शादी कर सके, मगर मजला बेटा नीनो जो कि अपने उम्र से काफी ज़्यादा बढ़ा था और जवान हो रहा था, वो कोरालो की इस बरताब को कुछ और समझ लेता है, और उसे इनाप्रोप्रिटली छुके अपना तमन जोल खेलते हुए नीनो को चोट लग जाता है, जब वो घरवा पसाता है, तब एंजला उसके मलमपट्टी कर देती है, वो एंजला से ये बात इग्नाजियों को ना बताने के रिक्वेस्ट करता है, नहीं तो उसे काफी डांट पड़ेगी, अगले दी नीनो ये बात जाक करते हैं, तो घर वापसाने के बाद अब नीनो की नजरियां अंजला की बदल जाती है, और वो उसे गंदे नजर में देखने लगता है, वो अपने छोटे भाई एंजला के साथ एक कमर में सोता है, हर रात अंजला उसके लिए गुलाब और कोई नहीं, बलकि नीनो ही जोटता है, या उसे लेकर फैंटेसाइज करता है, बलकि वो और भी खुश होती है, नीनो हर रोज अपने हरामी दोस्त पोर्चलों के घर जाता है, ताकि वो उसके जवान बेहन के साथ कुछ टाइम बिता सके, और उसकी बेहन भी नीनो की साथ फ्लर्ट करती है, नीनो पो अब वो अंजला की खुबसूर्टी को चोरी चुपे निहाने लगता है, और बड़ा-बटा अंटोनियो भी जवान अंजला को बीच विच में छेडने लगता है, मगर अंजला को यह पसंद नहीं था, इस तरह घर के तीनों मर्द अंजला को पाना चाहते हैं, एक दिन उसे रोकता है, और दोनों के बीच में लड़ाई हुदाती है, क्योंकि निनो चोटा था, इसलिए मर्दाना दिखाने के चक्कर में अपने भाई से पीर जाता है, तब उनके छोटे भाई एंजिनर भी वहाँ पर आ जाता है, जो कि एक और बदमाश बच्चा था, वो दोन निनो देखता है कि एंटोनियो एकडम बंठन के अंजला के कमर के तरह बढ़ता है, तो वो भी उसका पीछा करता है, मगर दोनों भाई ये देखते हैं कि उनके पिता इगनाजियो भी एकडम पॉर्फिम अफिम लगा के दवे पाव एंजला के कमर के तरह बढ़ रहे थे, निनो उन दोनों को उसके कमर में जाने से रोकना चाता था, इसलिए वो एक ग्लास को उठा कि अपने दुकान के शिशे को मार के तोड़ देता है, जिससे दुकान में साइरन बजाती है, और सबको लगता है कि शायद दुकान में चोर घुसाए हैं, वो लोग तुरन पुल पुटों के सामने चिल्लाने लगता है, कि उसने दुकान का मेंगा कांच तोड़ दिया, और मनने के बाद भी वो उसे चेंज से जीने नहीं दे रही है, एक दिन चर्श से वापस अत्राइम इग्नाजियो कोरालों से मिलता है, जो उसे शाम को उसके घर कुछ कपड़ करने असल में वो अपने पिता को एंजला के साथ अकेला नहीं चोड़ना जाता था, इसलिए वो पॉर्सेलो को अपने घर बेज देता है, इधर कुरालों के घर में कुरालों से वाइन पिलाती है, और उसे चिपक के सेडियूस करने लगती है, नीनों भी इसे एंज्योई कर रह रिष्टे को एकसेप्ट नहीं करेगी, और इसके बारे में लोग क्या कहेंगे, इसलिए अगले ही दिन इग्नाजिव अपने पूरे फैमिली को लेकर गाव में अपने मा से मिल ले जाता है, ताकि शादी के लिए उनका इजाज़त ले सके, मगर उसकी मा इस बात से तब उन दोनों की शादी नहीं होगी, इसलिए रात को निनो एंजिनो के नीन से उठाता है, और कहता है कि मा उसके सपने में आई थी, और वह बहुत दुखी थी, क्योंकि तुम इससे भूल गये हो, और उसके जगा एंजिनो को बसंद करते हो, इस सुनके एंजिनो रोने लगता है, तब निनो उसे चिला चिला के नोने कहता है, जिससे उसकी मा को बदाते जाया है कि एंजिनो सिर्फ उने ही जाता है, एंजिनो मा मा करके चिलाने लगता है, जिससे घर के सभी लोग जग जाते हैं, जब एंजिनो उसे चुप कराने जाती है, तब एंजिनो कहता तो मैं अभी गभी यहाँ से चली जाओंगी वो कहती है कि मुझे समझी नहीं आ रहा कि तुम्हें क्या चाहिए बट निनो इसका कोई भी जवाब नहीं देता है मगर ऐसा नहीं है दोस्तो एंजला एक गरी परिवार से थी वो भी इग्नेजो से शादी करना चाहती थी क्योंकि फिर उसके लाइफ पूरी तरह से सेट हो जाएगी और उसे समाज में रिस्पेक्ट भी मिलेगी निनो अंजला को लेकर अपने मन में कई फैंटेसिस बना कर रखा है और उसे अब मौका मिल चुका है वो जानता है कि अब अंजला को ब्लैक मिल किया जा सकता है उसी रात निनो फिर से एंजिनो को निन से उठाने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं उठता इसलिए वो खुदी चिलाने लगता है और सबको कहता है कि सपने में उसकी मा आई थी और वो अभी भी इस घर में है और उन्हें पसंद नहीं कि कोई उनके जगा ले और अगर ऐसा हुआ तो इगनेजियो का बहुत बुरा होगा इस उनके इगनेजियो डर जाता है और शादी कुछ दिन के लिए फिर से टल जाती है मतलब नीने अपने पिता के साथ अंजेला की शादी को टालने के लिए हर संभब कोशिश कर रहा था अगले दिन जब सब लोग घर में टीवी देख रहे होते हैं तब नीनों अंजेला को इनपरोपेटली छुने लगता है कभी वो उसे अपने सामने कपड़े उताने के लिए कहता है अंजेला उसकी हर ख्वाहिशे पूरी करती है क्योंकि इसमें उसकी भी अपनी स्वार्थ थी वो इग्नेजियों से शादी करके एक रईस परिवार का हिस्सा बनना चाहते थी निनो के डिमांड्स अब बढ़ने लगते हैं और ना चाहते हैं अभी अंजेला उन सबको पूरी करती है जैसे इसे अंजेला निनो की ख्वाहिशे पूरी करती जाती है उसकी और इग्नेजियों के शादी के बीच आ रही समस्या दूर होते जाते हैं इस तरफ इग्नेजियों भी अब खुद पर काबू नहीं कर पा रहा था और एक बार फिर से अपने मा से शादी का बात करने चला जाता है वो ये तरह करता है कि इस बार किसी भी हालत में शादी हो करी रहेगी भली उनका इजाज़त हो या ना हो इस रात अंटोनियों भी अपने दोस्तों के साथ पार्टी करने बाहर चला जाता है दोस्तों अंटोनियों के जो पता चलता है कि उसके पीता अंजला को पसंद करते हैं और उसे शादी करना चाते हैं तब से उसने अंजला को छेड़ना बंद कर दिया था अब घर में सिफ नीनो, एंजीनो और अंजला थे रात को जब एंजीनो गहरी नीन में होता है तब भारी तुफान के कारण घर की लाइट चले जाती है और पुरा घर अंदेरा हो जाता है अंजला काफी डर जाती है क्योंकि उसे अंदर इसे डर लगता था इसका फाइदा उठाकर नीनो एक टॉर्च लेकर उसे डराने लगता है अंजला उसे ऐसा नाग करने के लिए गहती है मगर नीनो उसकी कमजूरी का फाइदा उठाकर उसे ब्लाकमेल करता है और उसे सारे कपड़े उतारने के लिए गहता है एंजिला विटिक ऐसे ही करती है और फिर वहां से भाग के एक कमरे के अंदर चली जाती है और वहां दोनों एक दूसरे के बहुत करीवाद आते हैं और दोनों के बीच में सारी बंदिशे तूट जाते हैं और दोनों संभोग में लिप्थ हो जाते हैं यहां सेन कट होती है और अगले दिन सुबा हम लोग इग्नाजियों को घर वापस आते हुए देखते हैं जहां इस बार उसकी मा ने उसे शादी करने के लिए इजाज़त दे दी थी निनो अपने पिता से कहता है कि पिछली रात फिर से मास अपने में आई थी यह सुनकर इग नियाजियो अंजला से कहता है कि वो उनके बच्चों को अपने बच्चों के तरह किस करें अंजला एंटोनी और एंजीनो को तो किस कर देती है मगर जब नीनो की बारी आती है तब एंजला उसे एक नौटी स्माइल देती है जिसे हमें यह लगता है कि इसके बाद भी उनक के बाद काफी successful हुई थी उम्मीद करता हूँ कि आपको यह करता हुई प केंजिते हुई हुई बहीं हां लुगति upwards